हेलो क्यूटीज़, कैसे हैं आप सब लोग। अक्सर हमने देखा है कि दिवाली के बाद जिन फूलों का यूज़ हम घर की सजावट के लिए करते हैं, बाद में हम उन्हीं को निकाल कर फेंक देते हैं। और इसी तरह दिवाली के टाइम में घर में बहुत सारे मिठाई के डब्बे आते हैं, उन्हें भी हम खा पी के फेंक देते हैं। बट ये वीडियो लास्ट तक देखने के बाद आप ऐसा करना भूल जाएंगे, क्योंकि आज की वीडियो में हम इन्हीं चीज़ों से, बेकार की पड़ी हुई चीज़ों से बहुत ही सुंदर सा शोपीस बनाने जा रहे हैं। तो चलिए फटाफट से वीडियो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम अपना एक जो बलून है उसको इस तरह फुला लेंगे। ज़्यादा बड़ा नहीं फुलाना है, मीडियम साइज़ का फुलाना है। फिर एक टिश्यू पेपर लेंगे और फिर एक बाउल में हम फेविकॉल को इस तरीके से निकाल लेंगे, क्योंकि फेविकॉल थोड़ा थिक होता है तो हमें इसे थोड़ा सा पतला करना है, तो इसमें हम थोड़ा सा वाटर मिला के मिक्स कर लेंगे। तो देखिए हमने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब देखिए जो ये बलून है हमें इसको थोड़ा सा एक स्टैंड पे रखना है, तो हमने एक प्लास्टिक का जो है वो बाउल ले लिया है, उसमें बलून को इस तरीके से हम रख देंगे। अब जो टिश्यू पेपर हमने लिए थे उसको इस तरीके से पीसेस कर करके हम इसको बलून के ऊपर इस तरीके से लगा के फेविकॉल से अच्छे से इसके ऊपर पेस्ट कर देंगे। तो देखिए चारों तरफ से हमें पेस्ट करना है और देखिए हमने पूरा बलून जो है वो टिश्यू पेपर से कवर कर लिया है। इसके बाद हमारी जो ये सूखे हुए फूल थे, इन सूखे हुए फूलों को भी हमें इसके ऊपर अप्लाई करना है। तो जिस तरीके से टिश्यू पेपर अप्लाई किया उसी तरह हम इन फूलों को भी इसके ऊपर अच्छे से चारों तरफ से अप्लाई कर देंगे। तो देखिए हमने अच्छे से इसे अप्लाई कर दिया। अब हम इसे इसे सूखने के लिए रख देंगे। इसके बाद हमारा जो ये मिठाई का डब्बा है इसे हम ऊपर वाले पार्ट को लेंगे, नीचे को हटा देंगे। इस ऊपर वाले पार्ट के ऊपर हम एक A four sheet, plain A four sheet को अच्छे से कवर कर लेंगे। तो देखिए हमने हाफ में इस तरह से कवर कर लिया। आपको पूरा इसको अच्छे से कवर करना है। तो चारों तरफ से कवर करने के बाद देखिए हमारा कुछ इस तरह से दिख रहा है। इसके बाद हमें क्या करना है कि एक ए फोर शीट लेनी है, उसको इस तरीके से रोल करना है। तो देखिए हमने पूरा इसको अच्छे से रोल कर लिया है। तो रोल करने के बाद अब हमें क्या करना है, एक लेस लेनी है और इस लेस को इसके चारों तरफ राउंड राउंड करके पूरा कवर करना है। इसको अच्छे से हम कवर कर लेंगे। तो यहाँ देखिए हमने इसे अच्छे से कवर कर लिया है। इसके बाद हमें दो और रेडी करनी है, तो टोटल हमारी तीन ये रेडी हो चुकी हैं। अब ये जो हमने स्टैंड बनाया था इसके ऊपर इस तरीके से अटैच करना है। तो इसके लिए हमने सबसे पहले डब्बे पे देखिए थोड़ा होल कर लिए हैं दोनों साइड में। अब एक स्टिक को इस तरीके से यहाँ पे अटैच कर देंगे और दूसरी वाली को यहाँ पे। तो अच्छे से इसको फेविकॉल या फेविक्विक जिससे भी आप पेस्ट करना चाहते हैं कर सकते हैं। उसके बाद हमें जो ऊपर वाला पार्ट है इसको भी फेविक्विक से, क्योंकि फेविक्विक थोड़ी हार्ड होती है तो जल्दी से चिपक जाएगी, तो इसको यहाँ पे इस तरीके से अटैच कर देंगे। तो देखिए हमारा बहुत ही सुंदर सा एक हैंगिंग जो है वो रेडी हो चुकी है। अब हमें जो नीचे वाला बेस है वो खाली खाली दिखाई दे रहा है, तो इसे भी हम कवर कर लेंगे। तो हमारे देखिए यहाँ पे ग्रीन कलर की ग्लिटर शीट ली है, उसको भी इस तरीके से पूरे डब्बे पे हमने कवर कर लिया है। और उसके बाद देखिए बहुत ही सुंदर से यहाँ पे हमने स्टोन लगा दिए हैं, तो जो बहुत ही सुंदर लुक आ रहा है इसका। इसके बाद हमने जो अपना ये बलून था वो हमारा सूख चुका है और देखिए नीचे वाले पार्ट को मैंने यहाँ पे सीजर से कट कर लिया है और जो बलून था उसको भी हमने सुई से फोड़ लिया है।
इसके बाद हम एक सुई धागा लेंगे और इस तरीके से एक पॉम पॉम को डालते हुए नॉट टाई कर लेंगे और फिर इस तरह नीचे की साइड से सुई को डालते हुए ऊपर को निकाल लेंगे। अब ऊपर वाले पार्ट में भी हमें पॉम पॉम को अटैच करना है। तो देखिए हमने इस तरीके से एक ग्रीन, एक ऑरेंज, फिर एक ग्रीन, फिर एक ऑरेंज, इस तरह से हमने इसमें काफ़ी सारे पॉम पॉम जो है वो लगा दी है और इसके बाद हमें इसे हैंग करना है। तो देखिए इसके साथ जो हमने ये हैंगिंग रेडी की थी इसमें इसको इस तरीके से नॉट टाई कर देना है। तो ये देखिए हमारा बहुत अच्छे से इसमें ये हैंग हो चुका है। इसके बाद हमें क्या करना है कि इस वाली जो बलून हमने बनाया था इसके अंदर देखिए आर्टिफिशियल ये सूखी हुई घास है, तो इसको हम इसमें अंदर जो है वो रख देंगे। इसके बाद देखिए हमारे पास कुछ छोटी छोटी आर्टिफिशियल जो है वो चिड़िया थी, इन चिड़िया को हम इसके अंदर इस तरीके से रख देंगे और एक छोटा सा अंडा भी था वो भी इसके साथ रख देंगे। ये देखिए कितना प्यारा लुक लग रहा है। इसके बाद जो बच्चों के शूज़ होते हैं उसमें लाइटें लगी होती हैं, तो वो शूज़ ख़राब हो गए थे, तो मैंने सोचा क्यों ना इनको भी रीयूज़ किया जाए। तो यहाँ मैंने इसके अंदर इसको भी इस तरीके से रख दिया है। तो ये देखिए कितना सुंदर लुक आ रहा है। आप चाहे तो इसमें नाइट बल्ब का भी यूज़ कर सकते हैं, रात को इसको जला के छोड़ देंगे तो ये बहुत ही सुंदर लुक देगा। तो ये देखिए हमारा ये फाइनल लुक निकल के आया है। अगर आपको ये शो पीस और ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, वीडियो को शेयर करना तो बिल्कुल मत भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।